मुझे वो लगा कि है ना, चाहे कुछ भी हो जाए मैं ये जरूर सीखूंगी। घर पे सबको जाके ये सिखाने वालों के आज मैं ये सीख के आई हूँ। तो
safa एक शान है, safa एक इज्जत है।
एक जमाना हुआ करता था जब राजस्थान में बिना साफे के कोई घर से बाहर तक नहीं निकलता था, लेकिन फैशन के इस दौर में लोगों ने साफे को बोझ समझना शुरू कर दिया और अब ये safa लोगों के सिर पर कम देखने को मिलता है। राजस्थान की इस अनूठी परंपरा को फिर से जीवित करने के लिए बाड़मेर में safa बांधन को लेकर युवतियों को ट्रेनिंग दी जा रही है। बाड़मेर के एमबीसी गर्ल्स कॉलेज में जब बेटियों को अनूठे तरीके से safa बांधकर दिखाया गया तो सैकड़ों बेटियों ने इसमें भाग लिया। कैंप में स्वयं सेविकाओं को विषय विशेषज्ञों ने न केवल safa बांधने की कला से पारंगत करवाया, बल्कि उन्हें साफे की बारीकियों के बारे में भी बताया। हालांकि महिला कॉलेज में एक दिन सिखाए गए इस safa बांधने के प्रशिक्षण के बाद बेटियां कहती हैं कि अब वह भी अपने घर परिवार में safa बांधना सिखाएंगी। safa ट्रेनर छगनलाल जाटोल बताते हैं कि safa हमारी प्रतिष्ठा का प्रतीक है, लेकिन आज के युग में safa बांधना हो तो बुजुर्गों को याद करना पड़ता है, क्योंकि युवा पीढ़ी इससे अनभिज्ञ है। आज आवश्यकता है कि हमारे शिक्षण संस्थानों में विलुप्त होती इन कलाओं की जानकारी दी जाए।
मुझे वो लगा कि है ना, चाहे कुछ भी हो जाए मैं ये जरूर सीखूंगी। और सर से ये सब सीख के मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे घर में एक्चुअली मेरे पापा खुद है ना क्या कहते हैं ये सीखते हैं, उनको खुद को बांधने का बहुत शौक है। उनको देख के मैं प्रेरित हुई कि नहीं मुझे भी है ना क्या कहते हैं बांधना है एक दिन। उनको आज मैं जो सीखी हूँ वो मैं घर जाके उनको जरूर टिप्स बताऊंगी। सर ने मेरे को सिखाया कि ऐसे हाथ को ऐसे रखना चाहिए, ऐसे करके उनको ऐसे मोड़ना वगैरह। मतलब बहुत अच्छा लगा कि हमारे राजस्थान का जो कल्चर है, जो हमारे राजस्थान की संस्कृति है safa बांधने की। एक्चुअली मेरे खुद के नाना जी वो बिना साफे कहीं नहीं जाते। जो भी फंक्शन होता है हमारे गांव में, ननियाल में, तो जो भी फंक्शन वगैरह होता है उनमें ना कहते हैं, मतलब वो बिना साफे के जाना मानते भी नहीं है कि बिना धोती कुर्ता और safa वो उनकी पहचान है। तो हमारे गांव की जो संस्कृति है मुझे वो बहुत पसंद है। और
धीरे धीरे जो लुप्त हो रहा है उस चीज़ का कितना दुख हो रहा है?
दुख तो है ही इस चीज़ का। हमारे अभी जो न्यू पीढ़ी है, न्यू जनरेशन है, वो इस चीज़ में मान नहीं रही है, क्योंकि उनको लग रहा है कि जैसे अब ये सर पे एक बोझ टाइप वो मानते हैं, बट हाँ ओल्ड फैशन हो गया। वो ऐसा नहीं चाहिए, हमें नहीं सोचना चाहिए। ये हमारी शान है, हमारी पहचान है राजस्थान की, तो हमें उसको आगे लेके चलना चाहिए। अब मैं एक नई युवा पीढ़ी हूँ, तो मैं आगे जितना मेरे से हो सकेगा मैं इसको आगे जरूर लेके, मैं अपनी एक्चुअली सिस्टर वगैरह को आज घर पे सबको जाके ये सिखाने वालों के आज मैं ये सीख के आई हूँ, तो उनको भी सिखाऊंगी तो वो भी आगे जाके चार लोगों को और को सिखाएंगे, बताएंगे, तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा।
safa एक शान है, safa एक इज्जत है, safa एक मतलब जहाँ भी इंसान आदमियों के लिए safa सबसे बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। शरीर के ऊपर safa बांधा उसको मनुष्य और आदमी कहलाया जाता है। हालांकि बाहर गांव में तो safa बांधते ही हैं, अब उगाड़े माथे जो कोई फिरता है तो उसको मतलब ऐसे बोलते हैं कि ये जानवर है। मैं ये देखता हूँ कि बच्चों का उत्साह है और बच्चे भी साथ में हो और बच्चे भी सीखे कि भाई कि ये safa किस तरह से बांधा जाता है। कि अगर ये safa बांधने का अगर ये थोड़ा सा सीखना शुरू कर दे तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, पर है थोड़ा सा आटा का वो सिस्टम हाथ का वो फेर दे तो वो बढ़िया सीख जाएंगे। और सीखने के बाद में ये मैं मानता हूँ कि मैंने आज 30-40 साल से कभी safa शादियों में, ब्याहों में और वो कोई अपने ससुराल जाने पे जो भी आदमी आया उससे safa फ्री में बांधा।